हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का डेटा एनालिसिस वीडियो में। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं डेटा के analysis, chart analysis, analysis और निकालने की कोशिश करते हैं मंडे के लिए जो है बाजार का रुझान, मार्केट की दशा और दिशा क्या हो सकती है उसको जानेंगे सेशन में।
Chart analysis option chain analysis
चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज बहुत दिनों के बाद जो है आपको चारों तरफ जो है हरियाली देखने को मिली due to Reliance result.
देखने को मिली due to Reliance.
Reliance result की जो है एक्सपेक्टेशन ये थे कि अच्छा आएगा, बट जिस हिसाब से रिजल्ट आया है उस हिसाब से कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है। सो आज का जो हाई था वो क्रॉस होना चाहिए। अगर रिलायंस आज के हाई को क्रॉस करके सस्टेन नहीं हुआ तो समझिएगा कि अपर लेवल से धोखा हो सकता है। सिर्फ एक ही लेवल है, हाई लेवल, या अगर गैप अप खुले तो गैप अप सस्टेन होना चाहिए, अदरवाइज फिजल आउट हो जाएगा मामला। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे समरी की। तो समरी के ऊपर देखिए जो क्लाइंट है इन्होंने इंडेक्स फ्यूचर में जो है आज शॉर्ट सेलिंग की, कॉल में जो है दबा के सेलिंग की है, पुट में लॉन्ग किया वो भी दबा के, स्टॉक फ्यूचर में भी लॉन्ग है वो भी दबा के है। FII की बात करेंगे तो FII ने इंडेक्स फ्यूचर में शॉर्ट सेल किया, कॉल पे जो है लॉन्ग किया, पुट में जो है शॉर्ट किया और स्टॉक फ्यूचर में शॉर्ट किया। प्रो की बात करेंगे तो इंडेक्स फ्यूचर पे लॉन्ग है, कॉल पे लॉन्ग है, पुट में जो सेलिंग है, स्टॉक फ्यूचर में जो है लॉन्ग है। DI की बात करेंगे दोस्तों तो इंडेक्स फ्यूचर पे लॉन्ग, कॉल पे कोई पोजिशन नहीं है, पुट पे लॉन्ग है और स्टॉक फ्यूचर पे शॉर्ट है। डेटा के बेस पे दोस्तों ये दिखाई दे रहा है कि आज शॉर्ट कवरिंग हुई है, इसमें कोई डाउट नहीं है, और कुछ फ्रेश में छोटी मोटी जो है लॉन्ग की क्वांटिटी भी निकल के आई है। हालांकि कैश में FII ने जो है वन थाउजेंड सी आर की जो है सेलिंग जरूर की है, वहाँ पे भी इनकी सेलिंग है। सो मंडे का ओपनिंग के बाद अपर लेवल का सस्टेन होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज फिर से हम नीचे की तरफ मूव करेंगे। अब बात करेंगे दोस्तों इंडेक्स फ्यूचर की। तो यहाँ पे देखिए कोई यादें जो है यहाँ पे चेंज नहीं है। 128 यानी कि क्लाइंट की तरफ से जो है लॉन्ग है। DI की तरफ से देखेंगे तो 4000 जो है यहाँ पे लॉन्ग है। FII की देखिए सेम पोजीशन है, बल्कि थोड़ी सी बड़ी है, 152 जो है शॉर्ट सेल है। प्रो की बात करेंगे दोस्तों तो प्रो के पास जो है 19,000 लॉन्ग हो गया, 3,000 जो इन्होंने इंक्रीज की। अब दोस्तों बात करेंगे इंडेक्स कॉल की। इंडेक्स कॉल पे देखिए क्लाइंट के पास दोस्तों अब केवल और केवल 12,000 लॉन्ग है। FII की बात करेंगे तो FII ने 183 जो है लॉन्ग पोजीशन बनाई है 132 के सामने, सो थोड़े से लॉन्ग ऐड किए हैं। प्रो ने जो भी अपने शॉर्ट किए थे कॉल को उन्होंने आज क्लोज कर दिए जो भी बचे हुए थे। अब इनके पास केवल 2 लाख के करीब में शॉर्ट है 350 के सामने। इंडेक्स पुट की बात करेंगे दोस्तों तो इंडेक्स पुट पे देखिए क्लाइंट के पास जो 6 लाख की जो सेलिंग थी वो अब 385 यानी कि 4 लाख के करीब पहुंची है। DI के पास 61,000 का जो है यहाँ पे इंडेक्स पुट लॉन्ग है। FII के पास देखिए तो 433 जो है पुट लॉन्ग है 5 लाख के सामने, सो 1 लाख की जो पोजीशन है वो निकाली है। प्रो के पास देखेंगे तो जो पुट शॉर्ट था 1000 के सामने वो 1 लाख सीधे हो गया। अब स्टॉक फीचर की बात करेंगे दोस्तों तो स्टॉक फीचर पे क्लाइंट के पास वही 16 लाख लॉन्ग है, DI के पास वही 17 लाख जो है शॉर्ट हैं जो कि थोड़े से बड़े हैं, और FII के पास 145 जो है शॉर्ट हैं और प्रो के पास 315 लॉन्ग है। सो डेटा दोस्तों ओवरऑल जो है सेम निकल के आ रहा है, डेटा की डायरेक्शन में कोई जो है यहाँ पे चेंज नहीं दिख रहा है।
सिर्फ डेटा कम हुआ है, डेटा जो है कंट्रोल में किया गया है, यानी कि मार्केट की जब पोजीशन बदली है तो ट्रेडर ने अपनी पोजीशन को जो है निकाल दी है, शॉर्ट कवर कर लिया। फ्रेश में कहीं से कोई लॉन्ग एडिशन नहीं दिखाई दे रहा है। सो मार्केट सस्टेन होगा कि नहीं होगा इसकी श्योरिटी यहाँ पे अभी तक नहीं दिख रही है। तो आइए चलते हैं दोस्तों, डेटा को करते हैं फिगर आउट, देखते हैं कि एम टू एम बेस पे किसके पास जो है क्या है। तो सबसे पहले क्लाइंट की बात करेंगे दोस्तों। क्लाइंट के पास 128 जो है यहाँ पे इंडेक्स फ्यूचर जो है लॉन्ग है और पुट के पुट के तौर पे दोस्तों 12,000 की जो पोजीशन है वो लॉन्ग है, सॉरी कॉल के जगह पे। और पुट पे देखेंगे तो 385 जो है इनके पास शॉर्ट सेल है। अब इनके पास जो टोटल दोस्तों एम टू एम हो जाएगा 526 लॉन्ग, यानी कि जो अनवांटेड जो पोजीशन थी, जो काफ़ी जो है ह्यूज मात्रा में पोजीशन थी, वो कुछ कम हुई है। सो इनके पास अब केवल 526 जो है लॉन्ग है, five lakh twenty six thousand approximately. अब बात करेंगे दोस्तों एफ आई आई की। तो एफ आई आई के पास देखिए 152 जो है अभी भी इंडेक्स ऑफ फ्यूचर जो है शॉर्ट सेल चल रहा है, जो कि काफ़ी ह्यूज पोजीशन है। और कॉल देखेंगे तो 183 जो है इनके पास कॉल जो है लॉन्ग है। और यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों पुट की, तो पुट इनके पास 433 जो है लॉन्ग है। सो टोटल इनकी जो एम टू एम हो जाएगी दोस्तों 4 लाख के करीब दोस्तों इनके पास जो है शॉर्ट सेल है। 4 लाख के करीब दोस्तों इनके पास जो है शॉर्ट सेल पोजीशन है एफ आई आई के पास। अब दोस्तों बात करेंगे प्रो की। प्रो के पास दोस्तों 19,000 जो है इंडेक्स ऑफ फ्यूचर जो है लॉन्ग है और 196 जो है इनके पास कॉल जो है शॉर्ट है और पुट जो शॉर्ट है दोस्तों वो बेसिकली 1 लाख के करीब जो है पुट शॉर्ट है। सो टोटल इनके पास एम टू एम पोजीशन है 67,000 दोस्तों शॉर्ट सेल। तो इनके पास दोस्तों 67,000 शॉर्ट सेल हो गया। तो देखिए दोनों ट्रेडर के पास अभी भी जो है सेलिंग की पोजीशन ही खड़ी है, लेकिन पोजीशन काफ़ी छोटी हो गई स्पेशली प्रो की, और एफ आई आई की तो ऑलमोस्ट वही पोजीशन है, थोड़ी सी कम हुई है। क्लाइंट की जो लॉन्ग की पोजीशन थी वो भी थोड़ी कम हो गई। तो अब यहाँ पे मार्केट क्या कर सकता है, तो मार्केट हो सकता है कि फॉर एक फेक मूव एक और जो है ऊपर नीचे ट्रैप, यानी कि दोनों साइड से ट्रेडर को ट्रैप कर सकता है, थोड़ा ऊपर भी जाएगा, उसके बाद वहाँ पे कहीं ना कहीं लेवल पे जो है स्टक होगा और गुगली मार सकता है। सो हम इंपॉर्टेंट लेवल को जानेंगे, इंपॉर्टेंट लेवल हमारी हेल्प करेगा किसी भी ट्रैपिंग से। और डेटा अभी भी निगेटिव है, सो मार्केट में अपर लेवल पे बिल्कुल सावधान होकर चलना है। कोई बाइंग की जो है कंफर्मेशन आती है, जैसे मैंने कल भी बोला था प्राइस एक्शन बाइंग की तरफ आएगा तो बाई करेंगे। आज मैंने कॉल ऑप्शन भी दिया था banknifty का टेलीग्राम चैनल पे, अगर आप नहीं जुड़े हैं तो at the rate Nifty idea search कीजिए, ज्वाइन हो जाइए। उसी तरीके से हम बाई भी करेंगे, लेकिन बाई के साइड हमेशा उसी की तरह जो है क्वान्टिटी छोटी रखेंगे। सेल साइड अगर आते हैं, सेल साइड जो है कंफर्मेशन मिलती है तो हम लोग सेल करेंगे, वहाँ पे क्वांटिटी कंफर्मेशन के साथ और ऐड कर सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखते हैं कि चार्ट पे कौन से इंपॉर्टेंट लेवल और किस लेवल के ऊपर हमें फोकस करके चलना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे banknifty की। banknifty बात करने से पहले बता दो कि जो हमारा नेक्स्ट बैच है सिर्फ वन डे बचा हुआ है। अगर आपको ज्वाइन होना है इस बैच को तो आप ज्वाइन हो सकते हैं और ये सारी जो एनालिसिस है सीख के आप खुद से काम कर सकते हैं। और मैं आपको चीज़ एक दोस्तों कंफर्म करा दूंगा कि यहाँ पे लर्निंग मिलती है, कोई कॉल्स नहीं मिलता है। सो कॉल्स के लिए आप ज्वाइन मत होइएगा, केवल और केवल एजुकेशन के लिए आप ज्वाइन हो सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों banknifty की बात करेंगे, रेजिस्टेंस है 42,955 का, सपोर्ट है 41,955 का। देखिए मंडे के लिए banknifty निफ्टी दोनों जो है पार्शियली जो है ट्रेंडिंग है, यानी कि banknifty में 400 से 500 पॉइंट, निफ्टी में 150 पॉइंट की जो है रेंज रहेगी। सो मार्केट बहुत ज़्यादा जो है फ्रस्ट्रेट नहीं करेगा, मार्केट के स्टेबल होने का वेट कीजिएगा। जैसे ही स्टेबल की कंफर्मेशन आ जाएगी मार्केट आपको ट्रेड अच्छा निकाल के दे देगा। और काफ़ी इंपॉर्टेंट और क्रिस्टल क्लियर लेवल जो दिखाई दे रहे हैं, जैसे fourteen thousand, forty three thousand का जो है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, 43,000 का जो एरिया है ये काफ़ी जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट एरिया दिख रहा है और मार्केट ने यहाँ पे कंसल्टेशन भी किया है। सो पॉसिबल है कि अगर ये लेवल टूटेगा तो मार्केट एक बार यहाँ से 200 से 220 पॉइंट की जो है मूव ले सकता है। सो आप चाहें तो इस रेंज में छोटे मोटे टारगेट के लिए आप यहाँ पे पहले बाय इनिशिएट कर सकते हैं अगर ये लेवल सस्टेन होता है। उसके बाद आपको इमीडिएटली 43,000 के आसपास के एरिया में एक बार जो है यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग जो है करनी होगी। प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद अगर यहाँ पे जो है सेलिंग कंफर्मेशन मिलती है, रिवर्सल मिलता है, आप जो है सेल ले सकते हो जो कि 43,000 का जो है एरिया होगा। यहाँ से अगर आप सेल ले सकते हो तो आपके लिए दो रेंज है, 43 एंड 43,100, ये दोनों लेवल जो है सेल के लिए होगा। सो आपको एसएल थोड़ा सा डीप रखना होगा। कोशिश कीजिएगा कि थोड़ी सी सेलिंग ऑन कीजिए, जैसे 60% ऑन कर दी, 40% सेव करके रखिए ताकि अगर इनकेस 100 कहीं आए तो वहाँ पे सेल करेंगे और फिर उस कंडीशन में 135 के बैक में ऐसे लगा के आराम से वेट करेंगे। कोशिश कीजिएगा कि पहले कंफर्मेशन हो जाए हॉल्टिंग का कि यहाँ पे हॉल्ट हो रहा है तभी सेल कीजिएगा, डायरेक्ट सेल बटन मत दबाइएगा, क्योंकि अगर ये टूटेगा तो फिर 43,320 की जो है मूव यहाँ पे दिखाई दे सकती है। अगर हम 500 पॉइंट ऐड करते हैं तो सेलिंग के साइड जो है ज़्यादा सेफ दिख रहा है, क्योंकि 200 पॉइंट ऊपर खींच के और सिर्फ और सिर्फ वहाँ से 300 पॉइंट गिरा देना है। अगर इतना गिर गया तो 500 पॉइंट की मूव जो है यहाँ पे मिल जाती है, जो कि डेटा और सबको अगर हम फिगर आउट करते हैं तो इतनी पॉइंट की जो है रेंज यहाँ पे दिखाई दे रही है। सो इस हिसाब से हम मार्केट को देखेंगे, डॉट टू डॉट लेवल दिया है, फोकस करके चलेंगे। अब बात करेंगे दोस्तों निफ्टी का। निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है दोस्तों वो है 19,120, जो सपोर्ट है 18,720 का। अब देखिए निफ्टी में क्या करना है, तो निफ्टी का मैंने इंपॉर्टेंट लेवल दिया था दोस्तों कि 18,800 एक इंपॉर्टेंट एरिया है। मार्केट ने जो है 18,860 समथिंग का लो लगाया, वहाँ से जो है कन्विंस जो है हम लोग उतना ज़्यादा नहीं थे because upper level था, पॉसिबल था कि नीचे आ सकता था। लेकिन एक चीज़ की कंफर्मेशन मैंने दी थी कि अगर ये कंसोलिडेशन ब्रेक हो जाता है अपर साइड में तो आपको बाई भी लेके चलना है। और मैंने जो भी हमारे स्टूडेंट हैं उनको कल ग्रुप में, जो प्राइवेट ग्रुप है वहाँ पर अपडेट भी दिया था कि यहाँ पे एक जो है पैटर्न बना हुआ है, इसके हिसाब से पॉसिबल है कि मार्केट अपसाइड खींच सकता है, और उसने ऊपर की तरफ खींच दिया।
और लेवल भी क्लियर था क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे कंसल्टेशन कर दिया था। सो अगर ये लेवल टूटता तो हमें जो है सेल के लिए जाना था, कल भी हमने कंफर्म किया था। और इधर की तरफ आप निकलते हैं तो सिंपली बाई था, और इसीलिए मैंने टेलीग्राम पे लाइव अपडेट भी दे दिया ताकि कोई ट्रैप ना हो। और मैंने जो लेवल दिए थे सेल के लिए कि जो लोग रिस्की हैं वो लोग देख सकते हैं अगर ये लेवल टूटता है तो सेल करना है, हालांकि वो लेवल आया भी नहीं। और मैंने बताया भी था कि आज बेस्ट होगा कि आप सेल साइड ना रहें, बाई साइड रहें। टेलीग्राम पे सारे अपडेट हैं, आप देख सकते हैं, इसलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा सा यहाँ पे ज़रूरी हो जाता है। तो देखिए निफ्टी में अगर आप देखेंगे तो निफ्टी में फ़िलहाल के लिए जो लेवल्स दिख रहे हैं उसके हिसाब से नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का जो एरिया है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि यहाँ से अभी काफ़ी दूर है। और 200 के पहले 19,125, यानी कि अगर मार्केट, चूँकि ये लेवल जो है यहाँ पर कंसोलिडेट हो चुका, अगर रिलायंस जो है मार्केट को पसंद आ गया, रिजल्ट वैसे चांसेस कम लग रहे हैं, तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट की जो और मूव आ जाएगी। उसके बाद फिर स्टार्ट होगी प्रॉफिट बुकिंग और देन जो है कंफर्मेशन आएगी, फिर वहाँ पे जो है सेलिंग अगर आनी होगी तो आएगी, अदरवाइज मार्केट जो है रिकवरी मार लेगा। एक लेवल है यहाँ पे 18,860 का, जहाँ पे मार्केट जो है रिवर्स हो सकता है, लेकिन कन्विंस जो है हम उतने नहीं है because important level बहुत ज़्यादा नहीं है। हाँ 600 अगर आता तो ज़्यादा जो है कन्विंसिंग होता है, बट अगर यहाँ से भी रिकवरी हो जाती है तो एक दो दिन के बाद, यानी कि अगले वीक में एक दो दिन अगर मार्केट होल्ड आउट करता है तो कंफर्मेशन आ जाएगी। तो उस कंडीशन में टारगेट बड़े वाले फिर ओपन करने थोड़े रिस्की होंगे, क्योंकि जब तक एक लेवल टूटा है और नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो मीट नहीं होता है ना, तो बीच से कहीं भी रिकवरी की रिकवरी करना और रिवर्सल के जो है चांसेस रहते हैं। इसलिए थोड़ा सा कन्विंस जो है यहाँ पे नहीं रहेंगे, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जो है यहाँ पे लो रहेगा। सो मंडे के लिए सिंपल सा एक प्लान है कि अगर 19,075, 85 के ऊपर, यानी कि फाइनली जो है 19,100 के ऊपर अगर निकलता है तो वहाँ से 50 से 70 पॉइंट की और मूव बाकी है, उसको आप वेट कीजिए या तो बाई करके निकालिए। और 19,200 के एरिया में बिल्कुल जो है कमर कस लीजिए कि अगर ये लेवल नहीं कर सस्टेन करेगा सॉरी, तो हम यहाँ पे सेल ही करेंगे, क्योंकि ये उस हिसाब से सेटअप है और इस हिसाब से हमें मार्केट को देखना होगा। रेस्ट अगर कोई भी लाइफ में कोई चेंज होता है, कोई सिस्टम यहाँ पे बदलता है, कोई समीकरण जो है यहाँ पे बनता है, तो हम टेलीग्राम पे ज़रूर अपडेट देने की कोशिश करेंगे, आप वहाँ पे जुड़े रह सकते हैं। बहुत हाई चांस है कि मार्केट यहाँ से निकल के 250 तक जा सकता है। 250 एक यहाँ से रिट्रेसमेंट एरिया है, सो 250 जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। 250 जाने के बाद पॉसिबल है कि यहाँ मार्केट एक दो दिन ट्रेड करके, या हो सकता है कि थोड़ा सा इधर भी जाने की कोशिश करे, थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिखा के, और फिर रिकवरी नीचे की तरफ, रिकवरी कहना और रिवर्सल जो है नीचे की तरफ ले। सो यही लेवल जो है डिसाइड करेगा 250 वाला कि मार्केट रिकवर हो गया कि नहीं हो गया। अगर 250 निकाल लिया तो समझिए कि मार्केट में स्ट्रेंथ लौट आएगी, और अगर ये यहाँ से रिजेक्ट हो गया तो पॉसिबल है कि ये लेवल भी टूटेगा। अदरवाइज फिर आके यहाँ पे होल्ड करके और दोबारा अगर चलना शुरू करेगा तो हम ये समझ लेंगे कि यहीं पे बॉटम बन गया और अब हम तैयारी करेंगे 21,000 की। ये जो है दोस्तों सेटअप होगा। बाकी और भी कुछ क्लैरिटी हमारे संडे के लाइव सेशन में आएगी, उसको जरूर जुड़िएगा। अब बात करते हैं दोस्तों फाइनेंस निफ्टी की। तो फाइनेंस निफ्टी का दोस्तों यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है वो है 90,229।
सपोर्ट है दोस्तों 18,921। फाइनेंस निफ्टी के लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट लेवल है रिसेंटली वो है दोस्तों 19,225 का लेवल, जो कि आप रेड लाइन देख सकते हैं। क्योंकि मार्केट ने क्या किया है, जब एक गिरावट दी है बहुत अच्छी वाली, तो उसके पहले यहाँ पे कंसोलिडेट किया था, काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पे लेवल जो है क्रिएट किया। अब ये अपर लेवल जाके जो है यहाँ पे एक अच्छा खासा जो है कंसोलिडेशन मार्केट ने किया है। तो अगर 160 टूटेगा 90,160 तो पॉसिबल है कि यूं जो है 19,200 आ जाएगा, बहुत तेज़ी के साथ आ जाएगा। और 200 के बाद पॉसिबल है कि 90 से 200, 240 या 255 जो है निकाल दे। फिर इस एरिया में आपको वेट करना है कि मार्केट क्या कर रहा है, यानी कि फाइनली 19,320 का लेवल आपके लिए एक जो है रिवर्सल का लेवल है। अगर ये लेवल नहीं क्रॉस होगा या तो मंडे या तो ट्यूसडे, तो फिर यहाँ से जो है आपको सेलिंग आती हुई दिखाई देगी। एक मोमेंटम और जो अपसाइड में मिलेगा, अब या तो वो गैप अप करके मिले और या तो खुलने के बाद ऊपर नीचे ट्रैप करके और फिर ऊपर की तरफ जाए। तो एक मोमेंटम के लिए हम लोग वेट करेंगे। अदरवाइज अगर ओपनिंग के साथ देखेंगे कि हाई नहीं ब्रेक हो रहा है और 19,055 आके ब्रेक करने लगा, तो फिर कंफर्म हो जाएंगे कि अब ऊपर नहीं जाएगा, स्ट्रेंथ जो है वीक हो रही है और वहाँ पे फिर से मार्केट अपने ओल्ड फॉर्मेशन में जो है आ जाएगा। ये लेवल दोस्तों ऐसे होते हैं, ये फेज मार्केट का ऐसा होता है जिसमें काफ़ी लोगों के स्टॉप लॉस भी होते हैं और लोग ट्रैप भी होते हैं। तो इस कंडीशन में आप एक चीज़ कर सकते हैं कि क्वांटिटी छोटी कर सकते हैं ताकि स्टॉप लॉस होंगे तो छोटे होंगे। अब चलते हैं दोस्तों स्टॉक सिलेक्शन पे। तो पहला जो स्टॉक है दोस्तों वो है स्कॉट। स्कॉट को हम लोग शेयर करके चलेंगे 3130 के नीचे, एसएल मेंटेन करेंगे 3150 का। नेक्स्ट जो स्टॉक है दोस्तों फार्मा सेक्टर से है। फार्मा सेक्टर में दोस्तों एक टॉप बनने की जो है तैयारी चल रही है। सो फार्मा सेक्टर में बाई करने की कोशिश मत कीजिएगा जब तक यहाँ से 30 से 40% कम से कम स्टॉक्स गिर न जाएं। तो लुपिन लिया है रडार पे दोस्तों 1120 के नीचे सेल करेंगे, 1135 का एसएल होगा, क्योंकि फार्मा में ऐसा जो है सिग्नल दिख रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं ऑप्शन चैन की। सबसे पहले दोस्तों हमारे सामने है banknifty का ऑप्शन चैन, जहाँ पे देख सकते हैं कि कॉल सेलर 21 लाख के करीब है और पुट सेलर दोस्तों 19 लाख फिफ्टी थ्री थाउजेंड के करीब है। अब देखिए डेटा जो है काफ़ी क्लोज में आ चुका है पुट सेलर कॉल सेलर का, और ये होना भी था क्योंकि कल भी इंडिकेशन, कल ही इंडिकेशन जो है मिल गया था banknifty में। निफ्टी में हालांकि डिफरेंस ज़्यादा था लेकिन banknifty में कम था। ये जितनी भी आपको माइनस के साथ पोजीशन दिखाई दे रही है सारी जो है शॉर्ट कवरिंग की पोजीशन है और कुछ फ्रेश में यहाँ पे लॉन्ग्स भी ऐड हुए हैं। पुट में देखेंगे तो कल जितनी ही बाइंग दिख रही थी आज सभी स्ट्राइक पे जो है सेलिंग दिख रही है। ये आप सोचेंगे कि हम कहाँ से देख सकते हैं, तो ये देखिए हमारा जो एडवांस एक्सेल सीट है ना, यहाँ पे सब कुछ दिखता है। ये भगवान की जो है तीसरी आंख है, मतलब ये यहाँ पे सब कुछ देख सकते हैं। ये जो हमारी एडवांस एक्सेल सीट है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस हिसाब से आपको जो है पोजीशन जो है दिखाई दे रही है। अब जो हाईएस्ट वाई है वो कितनी है, तो हाईएस्ट वाई जो है फोर्टी थ्री थाउजेंड पे वन थर्टी नाइन की है। पुट साइड में कितनी है? पुट साइड में वन थर्टी फाइव है। तो पुट और कॉल में देखेंगे तो किसका ज़्यादा है? अभी भी कॉल का ज़्यादा है। और जो पुट की जो सपोर्ट लाइन है वो काफ़ी दूर है, forty two five hundred. So market close to resistance है। सो सबसे पहले हमें कहाँ पे फोकस करना है? रेजिस्टेंस के ऊपर। भले शॉर्ट कवरिंग हुई है, कुछ लॉन्ग्स भी हुए हैं, वो आज के लिए हुए हैं, और हम क्लोज टू रेजिस्टेंस हैं तो हम पहले फोकस करेंगे कि मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है कि नहीं ले रहा है, क्योंकि अगर रेजिस्टेंस ये ब्रेक होगा तो नए लेवल ओपन होंगे जो कि फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड तक के हो सकते हैं। सो हम फोर्टी थ्री थाउजेंड पे जो है रेजिस्टेंस पे जो है वॉच करेंगे, अगर यहाँ से रिजेक्शन मिलता है तो हम सेल करेंगे, जो कि फोर्टी थ्री वन ट्वेंटी तक की लेवल हो सकती है। अब बात करेंगे दोस्तों निफ्टी का। निफ्टी देखिए टोटल जो कॉल सेलर है सेवनटीन लाख के करीब है, पुट सेलर फोर्टीन लाख के करीब है। सो निफ्टी का डेटा अभी भी कंपेयर टू बैंक निफ्टी जो है ज़्यादा निगेटिव हो गया है फॉर ए चेंज। यहाँ पे भी जितनी भी आपको माइनस के साथ पोजीशन दिखाई दे रही है सारी जो है यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग की है, कुछ लॉन्ग्स भी हुए हैं, यहाँ पे कुछ लॉन्ग्स भी दिख रहे हैं। पुट में तो हर जगह जो है सेलिंग है। एडवांस एक्सेल सीट जो है यही शो कर रहा है। हाईएस्ट जो आई है दोस्तों वो 19,200 पे है रिसेंटली, और उसके पहले दोस्तों 90,100 पे, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है कंपेयर टू पुट सेलर, क्योंकि 90,100 पे वन लाख के जो पुट सेलर है। अब इन दोनों में से किसी न किसी का एसएल कटेगा तभी जाके मार्केट को डायरेक्शन मिलेगी, अदरवाइज मार्केट रेंज में स्टक हो सकता है, जिसके चांसेस बहुत कम है। सो आपको कोशिश ये करनी है कि डायरेक्शन स्टेबल हो जाए, फिर आप डायरेक्शन को पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि एक बार डायरेक्शन सही से स्टेबल हो गया, आपने कैच कर लिया तो आप बड़े टारगेट ले सकते हो, लेकिन डायरेक्शन के अपोजिट में हो तो आपको लॉस हो सकता है, क्योंकि अल्टीमेटली मार्केट को उसी डायरेक्शन में जाना है और आप अगर गलत साइड बैठे हो तो आपको लॉस ही होगा। सो कोशिश ये करनी है कि एंट्री थोड़ी लेट हो, लेकिन ऑलवेज जो है डायरेक्शन के अकॉर्डिंग जो है ट्रेड करने की कोशिश करनी है। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि इस सेशन से आपको मंडे के सेशन में हेल्प होगा। हेल्प हो दोस्तों लाइक कीजिए, फर्स्ट में आए थे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।